नमस्कार, CapitalTV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर दिल्ली शराब घोटाले से जुड़ी हुई आपको बता रहे हैं, जहां आज एक बार फिर से arvind kejriwal ने ईडी की समन को इग्नोर कर दिया है। दरअसल ईडी की तरफ से Kejriwal को छठा समन जारी किया गया था। आज पेशी की तारीख रखी गई थी, पर आज एक बार फिर से arvind kejriwal ईडी के समन पर पेश नहीं हुए और ऐसे में बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि ईडी सातवां समन भेजने की तैयारी कर रही है। आज के समन को इग्नोर करते हुए aam aadmi party का कहना है कि समन की वैधता का मामला कोर्ट में है, तो जांच एजेंसियों को कोर्ट के फैसले का इंतजार करना चाहिए। पर ईडी अब बड़े एक्शन की तैयारी कैसे कर रही है बताएंगे आपको। मेरे साथ जुड़े हैं CapitalTV के editor in chief doctor Manish Kumar. आज एक बार फिर से ईडी के समन पर पेश नहीं हुए, फिर से गैर कानूनी बता दिया, पर यह समन को बार-बार इग्नोर करना कैसे Kejriwal को भारी पड़ने वाला है?
देखिए, Kejriwal को ये पूरी तरह से पता है कि ईडी के सामने वो प्रस्तुत हुए नहीं कि हथकड़ी लगी, तिहाड़ में जो है इनका बसेरा जो है ट्रांसफर हो जाएगा। तो ये शीश महल छोड़ना नहीं चाहते। तिहाड़ में बड़ी दिक्कतें हो रही हैं, अब तो वहां गर्मी भी मौसम आ जाएगा तो और भी ज्यादा परेशानी होगी। कहाँ शीश महल में रहने वाला व्यक्ति वो ईडी और इसके चक्कर में तिहाड़ क्यों जाए? आज क्या हुआ? आज ईडी ने इन्हें बुलाया था, तो हर बार की तरह ये भगोड़े बनते हैं, इस बार भी ये भाग गए। इन्होंने क्या नया बहाना दिया कि कोर्ट के अंदर जो Summons के ऊपर उसकी जो वैधता है उसकी जांच हो रही है, तो ये बार-बार आप हमें समन मत भेजो, उसकी जरूरत नहीं है। एक बार कोर्ट का फैसला आएगा तब फिर सोचेंगे, और जब तक कोर्ट का फैसला नहीं आता है तो आप हमें समन मत भेजिए। अब Mr Kejriwal is mister know all, वो सब कुछ मालूम है। कभी वो जज बन जाता है, कभी ईडी अधिकारी बन जाता है, कभी वकील बन जाता है, कभी पता नहीं क्या-क्या बन जाता है। आप ईडी को ज्ञान देंगे कि ईडी को क्या करना चाहिए, जबकि प्राइमा फेसी आप जो बातें कह रहे हो उसी में फॉल्ट है। फॉल्ट क्या है ये भी समझ लीजिए। फॉल्ट ये है कि CapitalTV हम लोग शुरू से इस बात को कहते आ रहे हैं कि जो ईडी कोर्ट के अंदर गई, वो जो लगातार आप अवहेलना कर रहे थे Summons की, उस अवहेलना के मामले को लेकर के गई। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि भाई ईडी अपना काम छोड़ देगी। ईडी ने उसके बाद भी छठा समन दिया, अब सातवां समन भेजा जा रहा है। क्यों भेजा जा रहा है? क्योंकि वो जो आप डिलिबरेटली ईडी के Summons को इलीगल बता रहे थे उसका फैसला उधर होना है। लेकिन बात समझिए, वहां जो कोर्ट के अंदर मसला है वो मसला Summons के लीगैलिटी इलीगैलिटी के ऊपर नहीं है। ईडी ने जो केस किया है वो ये केस नहीं किया है कि कोर्ट डिसाइड करे कि हमारे समन इलीगल है या लीगल है। ये नहीं है कोर्ट के सामने सवाल। कोर्ट के सामने फैसला ये होना है कि आपने कानून को तोड़ा या नहीं तोड़ा। अंदर सेक्शन आईपीसी 174 आपने उल्लंघन किया या नहीं किया, क्योंकि ये जो तमाम नोटिस जो भेजे जा रहे हैं ये सेक्शन 45 के तहत भेजे जा रहे हैं, इसके उल्लंघन पे बाकायदा आपके ऊपर ये जो पीएमएलए कानून है उसका 62 जो पारा है वो आप लायबल हो जाएंगे कि आपके खिलाफ आईपीसी 174 के तहत एक्शन लिया जाए। तो आपके जो वकील हैं आपको मिसगाइड कर रहे हैं कि भाई वहां पे लीगैलिटी और इलीगैलिटी होना है तय नहीं, वहां यह तय होना है कि आपने जानबूझकर ईडी के समन का निरादर किया, उसकी अवहेलना की, और इसलिए क्या आपको अंडर आईपीसी 174 सजा मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए।
जिसको लेकर आज खबर सामने आई कि कोर्ट ने इस पे संज्ञान ले लिया है।
देखिए, वो फैसला कि आपको सजा मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए। अब आपने जो बात कही, जब ईडी ये केस कर रही है और कोर्ट ने ये एक्सेप्ट कर लिया केस को और आपको नोटिस भी दे दिया और आपके लिए तारीख भी तय कर दी, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि कोर्ट ने प्राइमा फेसी ईडी के दलीलों को मानते हुए आपको एक आरोपी बना करके आपको बुलाया जा रहा है कि आपने जानबूझकर अवहेलना की है और आप 174 के लिए लायबल हो, आपको उसमें सजा मिल सकती है। यह तय होगा इस केस में। वहां कोई ईडी के Summons के validity कि ईडी जो समन भेज रही कि वैलिड है या नहीं है, ये सब चीजें वहां पे कोर्ट के सामने नहीं है। अब आपने छठा भी बंद कर दिया। जब ये कोर्ट में ये लोग गए थे उस वक्त भी हम लोगों ने यही कहा था कि ये केस अलग चलेगा, शराब घोटाले का केस अलग चलेगा। तो ये अलग जो चल रहा है, तो आप ये देखिए कि छठा समन आपने नहीं माना, सातवां नहीं माना, अब इससे क्या होगा? अगर आज ईडी कोर्ट मूव करती तो इसका मतलब है कि इमीडिएट कोई काम करने की कोशिश में है। ईडी ने सातवां समन भेज दिया, इसका मतलब ईडी की प्लानिंग बड़ी तगड़ी है।
एक और मुख्यमंत्री है हेमंत सोरेन, वो दसवीं बार में पकड़ाया गच्चा, उसको भी, वो भी यही कहता था कि हमारे को बहुत काम है।
हेमंत सोरेन,
वो तो <laughs> ये तो कहीं गया नहीं, वो तो lower court, high court, supreme court तक गया कि मैं मुख्यमंत्री हूं, मुझे कैसे क्या मुझे फंसाया जा रहा है।
मतलब साफ है कि aam aadmi party की तरफ से कहा जा रहा है कि कोर्ट के फैसले का इंतजार करें, लेकिन ईडी इंतजार नहीं करेगी, एक्शन लेगी।
देखिए, कोर्ट के फैसले का इस केस से कोई लेना देना नहीं है। ट्राई टू अंडरस्टैंड कि ये वैसा कहानी है, इसको सिंपल शब्दों में समझा दें कि एक डकैत है, वो चोरी किया है, उस पर जांच की जा रही है, है ना, और अचानक से ये मालूम चलता है कि उसने किसी का मर्डर भी कर दिया, तो मर्डर केस अलग चलेगा, डकैती का केस अलग चलेगा। तो ये जो अवमानना इसने किया है, जो नोटिस को निरादर किया, वो गया नहीं, वो केस अलग चल रहा है, और शराब घोटाले का केस वो बिल्कुल अलग चल रहा है। और इसीलिए ये सातवां, आठवां, नौवां, मतलब
मतलब Kejriwal का हाल हेमंत सोरेन की तरह होने जा रहा है।
हेमंत सोरेन से भी बदतर होगा। कारण हेमंत सोरेन वो ये नहीं कह रहे थे कि भाई Summons इलीगल है, वो ये नहीं कह रहे थे कि भाई आप ये समझिए, आप लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, आपने कभी सुना कि ईडी का समन जा रहा है और झारखंड मुक्ति मोर्चा वाले प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जलील कर रहे हैं, वो कभी आपने सुना कि भाई हम उसका ये कर रहे हैं? ये इतना ज्यादा तमाशा कर रहा है, he is trying to create a political dividend.
जी, आज भी aam aadmi party की तरफ से कहा गया कि समन गैर कानूनी है, जानबूझ के फंसाया जा रहा है, वही बात जो हर बार aam aadmi party की तरफ से कही जाती
मैं ये बार-बार कहता हूं भाई, aam aadmi party के ये झूठे लोगों को जज किसने बना दिया? दोनों ही बात तुम भी कहते हो, मैंने चित भी मेरी पट भी मेरी। आप ये भी कह रहे हो एक सांस में कि लीगल है या इलीगल है, ये कोर्ट डिसाइड करेगा, और फिर अगले सेंटेंस में तुम खुद कहते हो कि ये इलीगल समन है। तो भाई हो आखिर क्या? तुम कोर्ट से ऊपर हो, Kejriwal जो कहे वही सही, बाकी दुनिया गलत। तो ये दिक्कत ये इसलिए है कि he is trying to buy time. जितना टाइम जो है वो बाई करेगा, ही नोज कि जैसे जैसे चुनाव नजदीक आते जाएंगे और चुनाव के दौरान अगर इसको गिरफ्तार किया जाता है तो पार्टी का कुछ प्रोस्पेक्ट बन जाएगा, लेकिन ये नहीं होने वाला। ये Kejriwal के सलाहकार और उसके वकील मिसगाइड कर रहे हैं उसको कि भाई अगर जेल भेज दिया गया तो एक सिंपैथी वेव आ जाएगी, लोग जो है बोलेंगे हाय हाय Kejriwal को जेल में डाल दिया। ये कब होता है? ये तब होता है जब प्राइमा फेसी ये लगता है कि कोई निर्दोष व्यक्ति है, जब ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति समाज के लिए कुछ अच्छा कर रहा था, कोई आंदोलन करने जा रहा था, सिस्टम पे सवाल खड़ा करने जा रहा था, इसलिए उसको जेल में डाला गया है, तो सिंपैथी आती है।
है। जी जी
चोर उचक्के जेल में जाते हैं ना, उससे सिंपैथी नहीं आती। लोग कहते हैं बहुत सही किया, घोटालेबाज जेल के अंदर जाए तो उसको पॉलिटिकली उसको सिंपैथी लोग देंगे। हिंदुस्तान की आत्मा भी मरी नहीं है। तुम्हारे तमाम सारे दोस्त जो इस शराब घोटाले में शामिल थे, सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा तक इन लोगों ने खटखटा लिया, कहीं से किसी को कोई रियायत नहीं मिली, किसी को कहीं से जमानत नहीं मिली। आप किस खेत की मूली हो भाई? तो ये जो प्लान ये बना रहा है, ये राजनीति की दृष्टि से भी और लीगली भी, he is walking on fire. और ऐसा आग कि जिससे ये पूरी aam aadmi party जल के खाक हो जाएगी।
धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो arvind kejriwal टाइम बाय करने की कोशिश कर रहे हैं, बार बार ईडी के समन को स्किप कर रहे हैं, लेकिन अब ईडी ने भी तैयारी कर ली है। ईडी अब सातवां समन arvind kejriwal को भेजने जा रही है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, CapitalTV.